इस बार दिवाली में बिहार में पटाखे पर पावंदी लगा दी गई है। हलांके यह नियम मात्र चार जिलो में लागू होगा। दिवाली के बाद पटाखे के धूएं के कारण उत्पन होने वाले प्रदूर्शन को रोकने के लिए बिहार सरकार ने यह फैसला लिया है। अन्य जिलो में इको फ्रेंडली पटाखे उप्योग करने का निर्देश चारी किया गया है। सरकार की ओर से पटना गया मुझपरपूर और हाजिपूर में दिपावली के दिन पटाखे पूरी तरह से प्रतिवंद रहेंगे। सरकार के मुताबिक इन चार जिलो को छोड़ से इस जिलो में रात आठ बजे सी दस बजे तक सिर्फ हरित पटाखे ही फोर्ने की छूट दी गई है। आदेश का उलंगन करने पर विधिवत कारवाई की जाए कि इसके साथ ही पटना जलास प्रशासन को पटाखे बिक्री पर सक्त निर्देश चारी क्या गया है। परशिद के आदेश के आनुपालन करने का निर्देश दिया गया है। मुझब पर पूर इबं हाजेपूर जहांबीते वर्ष वायू गुनवता सुचकांग एक क्यू आई बहुत खराव रहा। प्रदूशन का आकड़ा काफी खराव आकी गई थी। इसके कारण इन चार जिलो में किसी प्रकार के पटाखे का उपयोग पुर्णता प्रवत्ती बंधित किया गया है। दोनारी जिलो में हरित पटाखे जलाये जासकते हैं, कम आवाज और धूमा वाले पटाखे सामिल है । इस तरह से बिहार में जो हैं दिवाली के टाइम पे तरह से पटाखे फोड ही जाते हैं से काफी स्चेज्ट हे लोगों काफी ब्रिधिंग प्रॉब्लम होती हैं लोग की काफी दिकतों का सामना करना पड़ता है उन्हें दिकतों का सामना करना पड़ता है तो इसको देखते हुए जो बैहार सरकार यानि दो घंटे ही हरित पटाखे फोड़ना है ना कि आपको ज्यादा धूए वाली पटाखे फोड़नी है तो ऐसे मैं आपको बता दे कि बिहार सरकार की ओर से ये नया दिशार निर्देश जारी किया गया है तमाम बात करें पतना की डियम डॉक्टर चंदर सेखर, SSP राज सकती है जहां पे पटाखे बिगते हुए नजर आएंगे तो ऐसे मैं आपको बता दे कि अब जो है चार जिलों में प्रतिवंध लगाया गया है पटाखे नहीं फोड़ने हैं बाकी के जिलों को लेकर जो है दिसार निर्देश दिया गया है कि हरित पटाखे ही फोड़े ऐ पाबली के दिन पटाखे पूरी तरसे प्रतिवंधित रहेंगे